हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का CMC INDORE के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पे। आज मैं आपसे डिस्कस करूंगा कल SSB interview क्लास के बारे में, जो आपका ऑर्गेनाइज होगा 26 जुलाई को, जिसको ऑर्गेनाइज करेंगे V.K. Singh sir. Ji sir,
Thank you sir, जय हिंद। कल यहाँ cmc academy में SSB के रिगार्डिंग एक क्लास ऑर्गेनाइज की जा रही है। इस क्लास में हम लोग बच्चों को ये बताएंगे कि आपको SSB अप्रोच कैसे करना है और आपको SSB में क्या गलतियां होती हैं जो स्टूडेंट्स करते हैं और क्या करने से हम SSB में रिकमेंड हो सकते हैं। जनरली SSB एक्चुअली होता क्या है? SSB ये है कि आपको आर्मी, एयरफोर्स और navy and including coast guard assistant commandant, अगर इन सारी फोर्सेज में आपको ऑफिसर बनना है तो आपको SSB interview पास करना होता है। SSB interview generally psychological test है, ये आपकी पर्सनालिटी टेस्ट है। तो हम इस क्लास में जो 26 जुलाई 2022 को ऑर्गेनाइज हो रही है, इस क्लास में हम बेसिकली डिस्कस करेंगे कि उसका प्रोसेस क्या है। पाँच दिन SSB interview जो होता है अपने पाँच फाइव डेज सिलेक्शन प्रोसेस है, उस फाइव डेज में क्या-क्या होता है, डे वन में हमें क्या करना है और वहाँ पे कौन-कौन से ऑब्स्टिकल्स ऑर्गेनाइज होते हैं, उन सारे ऑब्स्टिकल्स को, उन सारे टास्क को, लाइक ग्रुप डिस्कशन है, लेक्चरेट है, आपका पीपीडीटी है, स्क्रीनिंग टेस्ट है एंड, uh, एसआरटी है, वर्ड एसोसिएशन टेस्ट है, इन सारी चीज़ों की प्रैक्टिस करेंगे और सारे बच्चों को हम कंटेंट प्रोवाइड कराएंगे। उनको जैसे जीडी में अभी बर्निंग टॉपिक्स क्या चल रहे हैं, लेक्चरेट के बर्निंग टॉपिक्स क्या चल रहे हैं, ये सारे टॉपिक्स के कंटेंट प्रोवाइड कराए जाएंगे और उनको जीडी और लेक्चरेट, ग्रुप प्लानिंग एक्सरसाइज, ये सारी चीज़ें उनको इस क्लास में, अ, प्रॉपर तरीके से फाइव डेज में, अ, कराए जाएंगे। लाइक, अ, इसमें हम ये भी डिस्कस करेंगे कि जैसे, अ, डायरेक्ट एंट्रीज कौन-कौन सी होती है। जैसे फौज में बहुत सारे लोगों को ये नहीं पता होता है कि direct entries like without written examinations, without written examinations भी आप डायरेक्ट SSB interview में अपीयर हो सकते हैं। वो आपके डायरेक्ट एंट्रीज हैं टीईएस, टेक्निकल एंट्री स्कीम। इसमें क्या होता है कि आपको ट्वेल्थ प्लस, अ, टेन प्लस टू में या ट्वेल्थ में मोर देन सेवेंटी परसेंट जो आपके पीसीएम बैकग्राउंड के बच्चे होते हैं वो डायरेक्टली इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। सेम है as it is TGC, technical graduate course, जो बच्चे इंजीनियरिंग कर चुके हैं उनके लिए ये एंट्रीज होती हैं जिनमें उनको रिटन एग्जामिनेशंस नहीं देने होते हैं। Next one is SSC tech, ये भी इंजीनियरिंग बैकग्राउंड वाले बच्चों के लिए है। और ये बीटेक कैडेट एंट्री स्कीम, ये स्पेशली नेवी की एक एंट्री है जिसमें आपको इंडियन नेवल एकेडमी का जो, अ, इंजीनियरिंग कॉलेज है वहां से आपको, अ, बीटेक कराया जाता है and then you will get into Indian Navy as an officer. Same as it is आपका एनडीए है, नेशनल डिफेंस एकेडमी के एग्जामिनेशन, इसको क्लियर करके भी आप, अ, SSB interview में अपीयर होते हैं। और आपने ग्रेजुएशन किया है तो उसके बाद आप सीडीएस एग्जामिनेशन को क्वालिफाई करते हैं, इसके बाद आप SSB में जाते हैं। फिर आपका, अ, एफकैट है, air force common admission test, इसको भी पास करके आप SSB interview के लिए जाते हैं। तो ये सारे रिटन एग्जामिनेशन पास करने के बाद भी आपको SSB interview पास करना ही होता है। तो इस आने वाली क्लास में हम लोग स्पेशली फोकस करेंगे कि आपको SSB interview कैसे पास करना है। Thank you.
Thank you sir. मिलते हैं कल 26 जुलाई दोपहर 12 बजे। Thank you.